तो वाइस स्वागत है हमारी यूटूब चैनल यार इंदोरी व्लोक्स पर और आम दाय जा रहे हैं दमन तो दमन में जाकर आपको क्या करना है और किसी मस्ती करन नहीं है पुरा वीडियो देखे आपको सब कुछ हापता चलेगा इसी वीडियो के माध्यम से तो सबसे पहले ह जो आप फास सकते होटेंटेंग जो है जो चिपस वागिरा होती हैं वह क्योंच यै condemnation है इसलिए जो इसलिए हमार खानवं शयक्तर मिड्रेंग ग्रीयम से ऐब अगार ट्रेने में नहीं कर सकते हैं जो पेपर सोपे बहुंप जरूरीोटाह्य था है यह अगर सफर कर रहे है और अगर आप बहुर हो रहे है तो ट्रेम तर्थैन के नंदर लुड़ो कहल सकते हैं और ट्रेन का खाना बिलकुल भी ना खाये, घर से बना हुआ खाये, तो जो अपने सफर में घर से बना हुआ खाये, ट्रेन का खाये, क्योंकि स्वास्त के लिए आनिका रखोता है ट्रेन का खाना, और इसे के साथ जो है ट्रेन चलती जाती है, और हम पहुच जाते हैं वापी गंटे की जो है सफर कर आये हम और वापी पर उतर कर आपको सबसे पहले क्या करना है दैव का वी ग्लियर कर दे आपको दमन में रूपना कहा है तो मैं आपको बता दे तो आपको जाना है देव का वीच नुस्कितर में वहां । होटला के सामने गली हैं वहां पर बहुस सारी लोज बनी हुई है वही पर हम आते हैं और वहां पर हम नेगोसियेट करके उत्सा होटल के अंदर रुखते हैं तो साहर होटल में जो हैं हमने बेट पर दो जने सो सकते हैं, तो छे जने रुख सकते हैं इस रोन के अंदर, और पोस्टे से ही जो है हम जिस काम खिले गए ते हमने शुरू कर दिया है, यहाँ पर बीर बहुत सस्ती मिलती हैं, और सुबह उता है इससे ही आप सबसे पहले पहुंच सकते हैं, देव का बीच देव का बीच पर आप फुल इंजोई कर सकते हैं, मज़े कर सकते हैं, जो देव का बीच है, उसके नजारे सुबह और साम कोई देखना को मिलते हैं, क्योंकि जिस जिस दिन होता है, लहरे दूर चली जाती है, और समुद्र भी दूर जाते जाता है, तो देव का बीच का यह लोगे आप तो महिंगी पड़ेगी आपको बियर लेना है तो जो वाइन सोप होती है वहीं से लें वहीं पर यह पिछवतर साइसी सो रुपे में आपको सभी प्रकार की बियर है जो मिल जाए कर लिए होटल उससा जहां आप रात में आकर रुके वह था आपको दिखाया तो रस्ते से जो आप अजय बर्गर यहां का फेमस फ्रिंचाइजी है यहां से बर्गर ले सकते हैं पेरी-पेरी बारा बर्गर बहुत टिस्टी और स्वाधिक्ष्ट था वहीं हमने पेक कराया जामफोर बीच पर खाने के लिए और जामफोर बीच का नजारा कुछ तरीक बर्गर लाये थे हम समुद्र के कन बेटके निप्टा देते हैं तो आप भी हमारी एडवाइस मान है जो बर्गर वगर आए वो रस्ते सही पर्चेस कर लिए अच्छा रहेगा और बीच के नहीं पाये और बहुत ही खुबसूरत सा जो है समुद्र देखने को मिलता है आठ से दस किलोमेटर दूर है और यहां पर जो हमारे दोस्तों वगरा है इन्होंने फुल इंजोई किया पानी के अंदर नहा कर समुद्र के पानी में तो थोड़ा इंजोई और मस्ती कनना था तो समुद्र में हमने थोड़ी मस्ती वगरा करी और उसके बाद निकल जाते ह समुद्र के न जाहरा देखते एखते खाने पीने का मझा लगे रेक किया बहुत है समुद्र के किनारे सर्विस प्रोवाइड करें उसकेrakोडिंग जो लिए मैंगी दे रहे है यहां पर तो जो हिजांफर बीच के साइट पर जो है खाने पीने से अब बचे तो ज्यादा सह रहेगा क्योंकि यहां पर जो फूड है उसमें भी कोई साथ टेस्ट नहीं है और जो बीयर वगेरा यहां पर मिल रही है वह उन्दा रेट से बहुत ज्यादा मतलब पे रेट पर मिल रही है यहां पर भी हम बेट गए थे तो हमने इंजोई किया सारी महेंगी महेंगी सस्ती दारू भी यहां पर हमको सस्ती भीयर भी महेंगी पैसे पीनी पड़ी और यहीं जामफोर बीच पर आप देख सकते हैं जो कपड़ों की दुकान है तो आपको कुछ पर्चेस करना हो तो यहा जो हम पोच कर आप थोड़ से यहां पर रेश्ट वगेरा किया और निकल जाते हैं हम बोजन की तलास में गलियों में और जो देवका बीच के पास में चोटे-चोटे जो होटल रेश्टोरेंट बने हुए हैं खाने के लिए बार टाइप के तो हम पहुच जाते हैं अगें जो वाले बीच पर गए थे हम और जहां पर बेटे थे वहां पर 32-3600 रुपय का बिल बना जिसमें भी एरपीटियों चखना आए था और यहां पर जो है हमने मस्त जो है हमारी ड्रिंक भी ओडर करी और फूड भी ओडर करा सब कुछ यहां पर हमें बहुती रिजनेवल रे बीच के किनारे बेटे थे तो बहुती मेंगा पड़ा था हम सब कुछ और होतल पहुचकर हम रेष्ट करते हैं थोड़ा सा और रेष्ट करने के बाद वापिस हम सुरू हो जाते हैं बटवाइजर से सुरू करते हैं और तो बाग तुबार को और फिर उसके बाद खुलते जाते हैं बोटल इसी तरीके से सुबह हो जाती है और अगले दिन के लिए कुछ बसता नहीं जादा कुछ गुमने के लिए खली फोर्ट ही बसता है आप इसा चाहे तो दमन एक दिन के अंदर पूरा दमन कवर कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पर समय जाता है तो दो दिन आ जाते हैंगे और से सकते हैं यह को जूद helpless अंदर आपको वाथ गूं सकते फोट्ट के अंधर खाली दिछनने जैसा फोट आंदर कुछ भी इससा नहीं है कि जो फोट जिसार है आप देख सकते हैं, Christian Community की जो है, यहाँ पर रहन सहयन का तरीका और style के इस तरीके से उड़ेते तो उसे पर कार के मकान वगरा बने हुआ है, Christian Community के accordingly, और यहाँ पर जो है, फोटो के हिसाब से वाल वगरा पेंट की गई है, यहाँ पर आप फोटो सूट कर सकते हैं, बहुत जहाज उनको आप लाइव यहाँ पर देख सकते हैं, और यह भी समुद्र का एक किनारा है, यहाँ पर जो दमन की गंगा है, दमन की गंगा जो है, मिलती है समुद्र के अंदर, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर संगम है, गंगा का, दमन की छोटी गंगा का, समुद्र के सब्सक्राइब निए लिए लेकर रस्ते में वाइन सब्सक्राइब एक बीच पर निकल लाते हैं डेवका बीच का एक बार ना जारा देख लेता है अब आप देख सकते समुधर बहुत पीछे मुर्णिंग की टाइम पर आगे होता है और अगें यहां पर देवका बीच पर छोटना सा मार्केट बना हुआ है कपड़े वगारा काथ परच्छास करना चाहे तो यहां से कर सकते हैं। उपतलती होती है तो ही आप लिजा सकते है णहीं तो पर पकड़ा गया तो जुरमाना भरना होता है तो हमने इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने की सोची है。 सब करके अगें निकल जाते हैं आज़ खाना खाया है मतलब कंट्यम दोनों दिन एंगान का था है क्योंकि हां का हमने फूड वगरा ओडर का आप देख सकते हैं यहां पर मस्त खाना वगरा खाने के बाद जो है यहां का बिला पे आउट कर दिया हमने जो ग्यारास रुपए बना और अगे नहीं हमारा जो रिक्स जिस रिक्सम आए थे भाहिया से नंबल ले लिया था हमने उसी रिक्सम चल बना रिस्ट पार करके उर जो करते बड़े बना पर अचिछे कुल टैयक आपर मिलतीय दो- तीजग यहां पर चाइक पराइब काैए दसमय होता है तो हम पुच जाते हैं नबर मतलब बोगी के पास 32 या मरीट्रेन पकड़कर निकल जाते हैं राता है युक्छ ये अच् Skill अपन भी लोगी होगी युद पें थाइस यौल विदियू को चैनल को हमें लुड़ के करने लाना और चाहरी चैनल को हमारे सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए सेल कीजिए और दमन की ट्रीप इसी तरीके से इंज्वाइब कीजिए तो याद रखिए दाउन ना घुमने के लिए आपको जो है देवकार भी चे जांपफॉर भी जांपफॉर जो है फोट है यही आप गुम सकते हैं और मस्क platinum फोट हैं होगी जाते हैं